आदित्य भूपती, आज इसका जनाए नियुक्त, आदित्य भूपती. इसे आशिर्वाद दीजिए. बेटा भगवान ने तुम्हें इनका बेटा बनाया, यही सबसे बड़ा आशिर्वाद है, जीते रहो. आज जितना आशिर्वाद चाहिए ले ले, क्योंकि कल आशिर्वाद लेने के लिए तुँ जिन्दा नहीं बचेगा. अरे, विनिश्टर साब का बेटा गिर गया, कोई बचाओ उसको. अरे, बेटा, ले, खाला है. नहीं चाहिए. बेटा, खाने से नहीं रूटते, बेटा. आपके बेटे के जाने के बाद से यह दिन रात रोए जा रहा भाई सब. रोमत, आज से तुम मेरे बेटे आदित्य हो. तुम मुझे बेटा बनाओ, बापू, और मैं तुम्हारी जायदात का वारिस बनूगा. येशन विद्या धपोना दानम ज्यान नशीलम गुणोना धरम तेमरित्यूलो के मरगाश चरंती. इलेक्शन में भारी बहुमत से जीतने के बाद नैशनल पार्टी नई सरकार बनाने जा रही है. बस थोड़ी देर में शपत ग्रहन समारो शुरू होने वाला है. आपको तो सीम बनना चाहिए था. मुझे कुर्सी की कोई लालज नहीं. देखे आठ बार मंत्री और चार बार MLA रह चुका हूं मैं. आवाम की सेवा करने में ही मुझे सुकून मिलता है. नमस्कार, बैठी-बैठी. आपने क्या सोचा है? जीवन में बस दोही इच्छाय रह गई है. पहला आनंद ग्राम बसाना और दूसरा अपने बेटे को मिनिस्टर बनाना. ये आनंद ग्राम क्या है? गुजरात, महराष्टा, 36 गड़, उत्तर प्रदेश, राजिस्थान और विहार, इन सारे प्रदेशों में, मैं अनेको अनाथाश्रम, वृद्धा अश्रम चला रहा हूं, बस यहां शुरू हो जाए. उन्हें रोटी और मकान तो दे दिया, पर खुशी और प्यार नहीं बाट पा रहा. पुर्खों से मिली 10,000 करोड की प्रॉपर्टी को बेच के, 3,000 एकड़ की जमीन पर एक गाउं बनाना चाहता हूं. अनाथया श्रम के सारे बच्चे और वर्धा श्रम के बुजळगों को उस गाउं में शिफ्ट कर दूंगा. उसके बाद मैं भी रहोंगा. अनाथों को माबाब का प्यार, जिन बुजर्गों को उलादों का सम्मान नहीं मिला, मैं उन्हें वो सम्मान दूँगा, यही मेरा सपना है, इसी वज़े से इस प्रजेक्ट का नाम आनंद गराम है, अब यह बहुत जल्द पूरा होगा, आज मैं यही एनाउंस करने वाला और मेरा दूसरा सपना, वो तो आज ही पूरा हो जाएगा, वो देखो मैं आदित्य भूपती शपत लेता हूं कि भारत राज्य द्वारा बनाये गए सम्मिधान का पूरी निष्ठा से पालन करूँगा इस प्रदेश के मंत्री के रूप में अपने राज्य के प्रति अपने सभी करतव्यों को शद्धा पूर्वक और पूरी जिम्मेदारी के साथ निभाऊंगा मैं भारत की अस्तित्वता और अखंडता को बनाये रखने की शपत लेता हूं बिना किसी डर के बिना किसी डर के बिना लालच के बिना लालच के बिना लालच के बिना फक्षपात के बिना धर्म निर्पेक्ष रहका धर्म निर्पेक्ष रहका पूरी मांदारी के साथ सामप्रदाइक्ता की सामप्रदाइक्ता की भावनाओं से उपर उठकर इस राज् होम सेक्रेटरी आई एस आपकी तारिफ आज तक किसी ने की ही नहीं क्या बोलूं शर्ट बड़े भाई का पैना है क्या दोबी से एक दिन के लिए उधार पर लिया होटार होटार पर लिया दिल में एक डर सा है कि इनकी उम्मीदों पर खरा उतर पाऊंगा या नहीं यही डर तो बताता है कि तुम्हें अपनी जिम्मेदारियों का हैसास हो चुका है आदित्य आज मैं सच मुझ बहुत खुश हूँ तुम मिनिस्टर बन गए और मैं लोगों को आनंद ग्राम का तुफ़ा देने जा रहा हूँ प्रेस कॉन्फरेंस के लिए चलना चाहिए जिन्दाबाद जिन्दाबाद सर हमारी कॉलोनी में पूजा है आशिरवाद देखे जाईए अच्छे काम के लिए कभी मना नहीं करते बेटा जाओ जैसे आग्या पिता जी नमस्ते बंत्रीजी ! बंत्रीजी ! पंत्रीजी, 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 पं चोड़ा, पिचे, पिता जी अरे छोड़ तो पिचे के पास जाना है, चोड़ा जोड़ा, पिता जी ब्रेकिंग न्यूज आज हो मिनिस्टर आदित्य भूपती की कार में बॉम धमाका हुआ इस आतंकी हमले में वो बाल-बाल बचे लेकिन उनके पिता पूर्व मंत्री आनन्द भूपती का इस हमले में देहांत हो गया बीचे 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 दाष्परदो राष्को चड़ो नास्त अच्छी दास्ति नावाँ अधिक बने भीजह में दिलिग्ये इसाद भूपती आपे तेरी बापा विथा जी को तुमने मारा है क्या अनाथों को दस पीज का नोट देते हैं उन पर अपनी पूरी प्रॉपर्टी को लुटाता है पगले अरे पर गाड़ी में मैं भी था मैं उड़ जाता तो ये बात किसी को बताई तो तुम भी उड़ जाएगा भाई बह्या मैं आपका छोटा भाई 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 बहन हो या महबाप सबको बर रहा है भगवान आपको लंबी उमर दे सब मुझे स्पेशल सिकरोटी ओफिसर के तौर पर अपॉइंट किया गया है फिलहाल हालाथ को सबालो ठीक भी है जी सर अदर्टे भूपती एक रात गजारने की बात क्या कही तुम तो सीधे चले आई फुट मसाज दे ना फुट मसाज के लिए बैंक कोग जाना पड़ेगा अली बेड कर खाली कैसा था मसाज तू नहीं शुदरेगा मार ले खोबले पे थंडा बाणी मार ले डांडे कार चल प्रश्ट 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 कर दो मानेंगी नमस्कार जद साब आदाब वकिल लोग इस आद में को जानते हो तूच दूगे आदा आदब वकिल लोग कोखना दूगा चमक वही जो पियामन भाय क्या बोल रही है भुली गयो ही मेरा कलीगा है पैदा होने के बाद पहली बार देख रहा हूं हमें की वार में पैदा हुए थे जूट बोल रहा है सर यह लोग बच्पन से एलकेजी साथ में जाते थे भांग पिये क्या चुपकर तुम दिला शांत मसलता था अबे यह मेरे फ्रेंड्स का तॉलिया भी खीच चुका है मैंने खुद देखा है यही तो प्रोब्लम है यह रात को ना तेज अस्वीनी को छोड़के तेजा के पास भाग जाता है और इतना ही नहीं हमारी साधी को ना साथ सल हो चुके है लेकिन मेरी मम्मी नानी मतलब आपी तक कुछ वाने मेरा पासपोर्ट साइस फुट हूँ इसके बटवे में है इस पर तो दाग लगा है दाग लगने से हर बार अच्छा नहीं होता है बुरा हुआ है पोचे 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 यह तोम हो इसी वजह से मेरे को तलाग चाहिए तुम्हें तलाग भी मिलेगा और दो लाख भी तुने इसका तलाग क्यों कर वाया रहे शादी के पहले बोला देज नहीं चाहिए शादी के बाद बुला कार चाहिए बोलो भेला नेरी जिंदगी बचाली ठैंक्स हूं हिंदुस्तानी लड़की को न्याय मिलना चाहिए यह लो तुम भाई बोली 9000 मेरी तरफ से 1000 इन लुकों की तरफ से रक्षा बंदन की दिन उंध्यू बना कर रखना मैं थेपले लेकर आऊँगा ओक्या यह बचपन से अनाथ है इसलिए पूरी दुनिया को अपना परिवार समझता है लोगों की मदद करके वो उनसे रिष्टे जोड ले बाई चार कटिंग मारो हाथी जब आई लेकर आता हूं कम शक्कर हो ले आज स्कूल बंक किया क्या आज गुरू पूर नीमा है पैसे को मैंने तुम से उधार लिये थे जैसे नाखुन बढ़ते ना वैसे आज कल स्कूल की फीज बढ़ती है सुष्मा थाई पैसा बच्ची कि अगया कि अगया टकले शिगरेट पिएगा तेरा खून पिऊंगा शिगरेट पिए गाने शिगरेट ने ली तेरी चुमी तेरे मुझ से निकला लड़किया शादी इसलिए नहीं करती कि तुम जैसे लालची देज के लिए उनका शोषण करो ज़रा सब्सक्रों और बच्छान नेगा लगता है तुन्हे मेरा मेरा मुडर फिक्स कर दिया है। चलता हूँ. फोर्ड आलो! फोर्ड नेवालाई! हेलो! बंदे मात्रम सार! आईपेस ओफिजर सार! बैच नमर 420, बैच नमर 921, एपेस, बीपेस, सीपेस, जीपेस, सार! वाट 67 हावर्ड युनिवर्सिटी 2000 स्ट्रॉंग विच सोडा सार ऑफिसर अंडर पॉलिटिन कवर सार लगता है पुलीस का गॉडफाजर है तो कलती सीटा मॉल मारना यह सुलार पैनल चार्जिंग खत्म हो गई तेरा सुलार पैनल ही रिपेल कर देता चाल अर्वी अगर तू IPS है तो मैं होमिदिस ररू आप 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 नमर प्लेट पर आप अगर भाई यह कोन है मैं यह चिरकुट लोग कोने मेरे लंगो टी यार जीरो जरूरी है या हीरो क्या नजर है इनने पैचान लिए मैंने पैचान पाया यह बच्चा बाटी से तरह क्या कनेक्शन है सबसे बड़ा कनेक्शन दिलका होता है तूने इसंदेगा यह मैदान में सब गुटका खाके थूकेला था आपन सुबा से आक इदर साफ किया लेकिन तेरे को अकल नहीं कि टाइम पे आने का मैं यह तेरा बेस्ट फ्रेंट जब टेंडूल कर आया था तो कपिल के साथ खेला था ना सचिन सोला कपिल पैतिस फिर भी जोड़ी जमाई हमारी भी ऐसी जमी बहुत थेज धूप है यार पूरे नाक पड़ा में तुमारे से बड़ा नगीना कोई नहीं है दूप में मेरी पूरी चर्वी पिगल गई इसकी सदा तुमको जरूर मिलेगी थट फ्लोर से ग्राउंड फ्लोर पे आओ पापा को गुजर एक महीना हो चुका है पर अब भी ऐसा लगता है जिसे वो मेरे साथ है पापा आपके दिये संस्कारों की कसम मैं आपके कातिल को बहुत बुरी मौत मारूंगा आज समय अपने पूरे रच में सिक्यॉर्टी पढ़ा दूगा हर पांच मीटर पर एक पुर कैमराज लगाओंगा अभी के अभी ओडर करो और चायना का माल बिल्कुल नहीं होना चाहिए पांच लाग कैमरे और तीस हजार पूलिस वालों की भरती जल से जल चाहिए बापा आपकी सौगंध मुझे पापा मैं ऐसा क्या करूँ कि आप मेरे पास वापस आजाए रो मत मेटा चुप जाए पापा की याद है रही है अब हो एक्टिंग थी पापा के नाम से ही इलेक्शन जीतेंगे पुलिस भारती के नाम पर कमाई करेंगे और मलाई काएंगे आपकी अक्टिंग देखके तो मैं भी दोखा कहा जाता हूं इलेक्शन नहीं जीते तो फिल्मों में ट्राइ करेंगे अनन्द भूपती एक महान हस्ती नमस्ते सर नमस्ते जल्दी बोल इस सरकारी जमीन पर मैं एक मौल बनाऊंगा प्रॉफिट में टी मेरा ट्वंटी आपका कोछ अडवांस दूंगे मुझे रिश्वत देने की बात करता है वह भी ट्वंटी परसेंट एक टी बोलता तो मांच जाता चल निकल यहां से अ है यह क्या शोर हो रहा है बंद करो दर्वादा की सर्वाइब तो वॉल आप तो जानते हैं कि दस एकड के जमीन खाली पड़ी है अगर किसी तरह से सरकारी जमीन हमें मिल जाए तो हम वहां एक शांदार मल्टिप्लेक्स बनवाएंगे प्रॉफिट में 90% शेयर आपका यह मेरी रिक्वेस्ट है डॉक्यमेंट्स दिखा मिनिस्टर बनने के बाद पहला नेक काम थेंक्यू सर ए रवी तेजा हा सकु भाई तेरे लिए मांदेली रखी है पारसल कर देला शाम को खाईए अरे मेरा उप्वास है यहां चल्ट काई वाव काई चल्ले रवी मेरा पूरा मूग काला हो गया एक है जाले से इतना कला था और कितना कला हो गा रहे मेरी अफगानी पांपलेट चोरी हो गई उसमें जीपीएस नहीं लगा था क्या केस ठोक डाल ओल डी ठोक चुका हूं कड़ा कॉन सा जींगा पांपलेट चोरी का अ पपोस केकड़े का शिंपला बनाएंगे यह लेकिन कोई तो मुझे बताओ तुमने क्या देखा शर्म से लालाल हो रहा हूं बाद में शर्माना पहले बताओ चौथी क्लास से ही मैं सनी लियोनी का बहुत बड़ा भगत हूं उसकी कोई भी पिच्चर में मोबाइल में नहीं ठेटर जाकर देखता हूं यह देखे लेट नाइट का अखरी शो तो तुम अकेले गए थे क्या आप होते तो ऐसी फिल्में फैमिली को दिखाते ऐसी फिल्मे को पेश किया जाए है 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 थोले यह नारकली कहा चली यहां का फेमस भिखा रही है इस तुकड़े के लिए इतनी पुलिस क्यों का मिजनर साब को देख रहा हूं ताड़ा थोड़ी चॉल रहे है उनका बेड़ी का बंडल चॉरा लिया था बेड़ी की वज़े से बेडिया कमिशनर्स आप पहले गुंडा थे सर यह कौन इन पर ही केस हुआ है भाव केस वापस ले ले उड़ता तीर लिया है कहीं न कहीं तो लगेगा मैं तो गया जादा नहीं बस दो डंडे पड़ेंगे बी पॉजिटिव तेरे पॉजिटिव की तो हूँ सब्सक्राइब तो पॉजिटिव अखे फार के दाखो हम था बोलो ना हम तुमको मच्छी चोर लगता है बोल रही ही डरा रहा है हमका पुलिस गिरी मत दिखाओ तुम बिंदास बोलो अ मच्छी मार्केट में कंबल ओड़कर आया था ये गोल गोल घूमकर मच्छियों का गोलमाल करके गोलम गोल हो गया यही गोलू था किसी और को देखाओ करे बाबा पूरे शेयर में देर सो किलो की एक की बोरी है यही है वह पापलेड चोर तड़ी पार कर दीजिया इसे हम क पापलेड अंकल फस गया पॉचल करावा येस आवेश में बह गया था सार खॉरीट के लाया था माथी है उस दिन मच्छी ने जो मुर्गी खाई थी ये उसके पंक है और उसके पेट से निकली मुर्गी की हट्टी तुमने अनिमल राइट्स वालों को नाराज किया है तुम नहीं मैं हूँ मैं धाराएं लगाऊंगा ओके महराज इससे बड़ा सबूत और क्या हो सकता है इस पे हामारा उंगले का निशान की तरह बोलो इस पे तेरे दात के निशान ही जुर्म साबित होने की सूरत में कोट प्रताब पर 500 रुपय का जुर्माना लगाती है और आधेश देती ही कि वह जुम जॉइन करें अपनी तोन घटाये और फिर ड्यूटी जॉइन करें अब खोल ना यह बामा बिना चिकन की बिर्यानी खाएगा कमिश्णर साब बुला रहां चलो काई को बुलाया मोटा डंडा लेके बैटें तू चले जा यार बीपाजिटिफ में आइका मिन सार पाच पान में चोर पोलिस खेलता था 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 तब भी हम कभी चोर नाई बॉना लेकिन बड़ापे में माची चोर का थापा लगया मिश्टी दोई हो गया इजटका कुछ ले देकर मामला सूल्टाओ ना सर रिश्वत देगा हमको तू आपको नहीं दूंगा पान पट्टी पे रख दूंगा एक कंप्लेन आया है साइकल काई को चुराय तुमने काई को भशा रहे हो साप ममो एक कंबे के लिए तेरे साब उच पर जुटा इल्जाम नहीं हम सच बोलता है मैंने साइकल नहीं चुर हाँ तो दे यह मैं में दे रहा क्या दे उसको उधर साइन मार अभिष्टार तो बनने दीजी तुमने ओटोग्राफ नहीं ले रहा है अगर कोई भी शायकोल चोड़ी हुआ तो उसका जिम्मदार तुम होगा साइन कोड़ करू तो पाशाल अंदौर जनरल नोलेज के आमीर बनने के लिए कोई कुछ भी करेंगा हमारा बॉस चलेगा तो इनको जेल में टाल कि इसको भी कहां पढ़ना आता हूँ इस बनाना नीता हूँ इस पर दोड़ का पुझा कितना भालो हुआ है कि सिपारिश से शाहिं करता है के हावड़ा ब्रिज बनाता है यान पर च कोड़ा कोड़ा क्या बाश कोड़ा चोलो अब यह बिडिक दान्स काई को कोड़ता है हुचूर में हाइट बेट में आपसे बड़ा ओदे में बड़ा और घुसकोरी में तो रेकॉर्ड तोड़ला चाहता हूँ यह पोलिश का केड़ा की धर्शा घुसा आपके अंदर से बलाई लेलू उरी बाबा एक नाई दूरी ठेलो अहां सर आप मेरी पकड में नहीं आ रहे हैं आम दोनोटा माची भाद जो खाता है किसी जनम में आपको मेरे ससुर बनने का योग प्राप्त हो आयूश मान हो हाम लाड़की को कुए में धाकल देगा लेकिन तुम से शाद कैसे हो गया है पांच हाज आटा का कि धर और गया रिश्वत का पैसा नहीं टिक था कौफी लेंगा सर नहीं चाहिए जाब तक तेजा शाब बादला नहीं लेगा कौफी नहीं पिएगा चाय पिएगा जाओगा झाला क्या दोचिए बादला रिश्वत का पारे साथ है बादला कि तुम से जाब बाला इंगा था दिएगा इंग जाब। जोड़ा यह झान दोड़ा आस दे जाटान दो आटान से दो नामश्वारा जात आस दो आस दो आस दे कहने, है? पूना गुजरात में ब्लास्ट करवाने वाला टेरिस्ट इसका नाम अनवर है क्या किया इसने पहले आप इस फुटेश को देखिए ओ माई गाड क्या है यह यह सर आनंद भूपती को हो मिनिस्टर नहीं मारा है इसके बारे में किसी और को बताया नहीं सर बताना भी मत वरना वो हमें भी मार डालेगा यह फुटेज मेरे पास छोड़ दो और तुम एक हपते के लिए लेप पर चली जाओ जब तक मैं तुम्हे नहीं आओगी ओके सर भाईया पिदाजी का कातिल हो मिनिस्टर आदेत भूपती है यह क्या बात कर रही है तू मैं सच बोल रही हूं भाईया मैंने खुद बाम ब्लास्ट वाले दिन के फुटेज देखे हैं मेरे पास इस बात का सुबूत भी है अभी कहा है तू मैं बस ऑ गौत्मे क्या हुआ गौत्मे क्या हुआ गौत्मे कुछ बोलती क्यों नहीं मेरी बात का जवाब नहीं कौन है वो लोग हालो हालो आल टेक केर आफिस सिस्टा एक काम करो फारून मुंबई आजाओ है हो की है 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 सर वो उपर पहुच गई है तो मेरा इनाम सर अगरे दस सेकंड की वीडियो के लिए दस का रोड पैसे की वैल्यू कितनी किर गई है कि मेरे अकाउंट से धाय रूपया क्यों काटा है या रहे ठुल ले आते आते दूद ले आता पोली स्टेशन में गाय बंदी है कोई को बुला यह अब दूब से विटमिन डी की चोरी का इल्जाम लगाएगा या पॉलिशन वाली हवा चुरा नेका नहीं आ रहा हो बोल द दस-दस का कड़क नोट देता हूं बोलो मैं कराची में हूं तुम्हें लाने के लिए बिस-बिस का दो नोट दिया है हां दोनों को कल की फ्रेश चाय पिलाई जाए कमिस्णर साहब के घर जा रहे हो का सीपी चिकनी चमेली नहीं है उसके साथ लिव-इन रिलेशन में रहूं पुलाई चूरी पहली बार मुश्किल से दो हजार रुपए जमा किये थे वह भी ट्रेन की टिकेट में खर्चे हो गए कब तक मदद करते रहेगा लोगों की दू दूसरों की मदद करने से वही मदद अपने पास अच्छे रूप में वापास आती है मदद इस लाइक बाउंसिंग बॉल टेनिस देखता है ना एक प्लेयर इदर से मारता है दूसरा उधर से और फिर गेम फिनिस इसको मदद ही बोलेंगे ना जब हम खाना खाते हैं तो हम है जानता ये कौन है ये जानता है मैं कौन हूं ये आई पीयस ओफिसर है सब्सक्राइब जबर्दस्ति आपके ओईलिंग हो गई जूता साफ करते तो सब्सक्राइब गल्ती से लग्या वह बहुतिन से हाथ साफ नहीं किया तो सब्सक्राइब लेके फिर अंदर डालेंगे तो पता नहीं का अब बाहर निकलेंगा तुछ चल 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 शार आप यह ड्राइबर आस्तर ब्रेक निमार सकता क्या यह सिगनल का बल फ्यूज नहीं होता है क्या क्या कमाल का है इसका बड़ा जुमका कब लगाएगी यह मेरे साथ ठुमका काई जला मला प्रेम जला ऐला मुंबई की हवा लगता है इसको प्यार हो गया पहली बार लग रहा है कि आज सिगनल खुले ही नहीं वर्स टाइम लाइफ में कोप्चे में विरान पड़ा हुआ दिल फुदक करंगड़ाई लेकर मचल रहा है बीवी लाल डुपट्टा प्रदूशन में भी सुच्छ था कि देवी आई लव यू जवब नहीं दिया है चल्दी चल्दी वाटो बागा लेकिन भाई मैंने तीन गेर किये लेकर दिखाई ने दिया क्या दरके मैंने आखें बंद कर ली थी अभी सासे बंद जादी तो आप रिपैर करने चल्दे अब टकलिया भाड़ खाऊ नीचे उतार तेरी ओटो ड्राइवर से कैसे बात करते पता नहीं है क्या देख क्या क्या तुने नंबर प्लेट और बैटले नहीं लगवाले ना माना किसने किया अरे खटारे को पुली स्टेशन लेके जा रही हूं चार दिन देती हूं नहीं लाना और यह ले जाना समझा गया भाड़ा मिले तो बैठा ले ना अरे रुके खिराय तो देखे जा जल्दिया मार किदर बोटे आत्मे को सखा रहे तुम लोग पाप लगएगा मैटम क्या हूँ अब है मुझे लाइन मार रहा है रुक देखो ओवर टिक करती हूँ हुआ लाइन बुल्द क करते हा अवब करते मार झा amor मेरे है गरिवों का शारा नाला सो बारा उस लुक्के से अडृस पुश ले हमेशा के लिए सुखा दिया अबे चप्पल ब्रैंडिट पेंटे और भारा देने के लिए पैसा नहीं सर दोस्तों में इजाते चिलाओ मतना सास लेनी की आवकात नहीं और लोगों को खाना गिला रहे इसकी लुंगी में कोकरोच छडूँगा केस लड़ने जाना है चड़ी गिली है सुखा रहा हूं एक ही चड़ी है गया केस जीत गया तो अगले महिने चार ले लूँगा पैंट में भी हो ले सर अरे यह तो भोकुड बखर की तरह खा रहा है अब बीच में सास भी ले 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 गलत जगा अटक गया ना तो आपरिशिन करके निकलवाना पड़ेगा अब भूर क्या रहे एक दूंगा रैस्परी भारा जाएंगी सच्छा नाला सुपारा के प्लैटफॉर्म पे मेरा निम्पू पानी बिखता बता दे उसे ज्यादा हुश्यारी की तो निम्पू पानी निकल दूगा अरे तो इडली के बाद दो ग्लास बेचो ना नमक कम सक अरे चोड़े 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 मेरी मा ने बनाया है बोलती है तु खाएगा पीएगा तभी तो गुंडों को पकड़ पाएगा बचपन से ही मेरा पुलीस बनने का सपना था गाउं से मैं कली आया और पर्स चोरी हो गई सिर्फ 20 रुपे थे इसलिए इडली ले लिया दो एडली में ओ जायेगा यह एडली विडली छोड़ यह यह खा देसीखी से बनाया है तूभी ले यार सफलिस सेलेक्शन की मेरिट लिस्ट कया मेरिट लिस्ट्षट टेबल पर राग दे है तू अपनी लिस्ट निखाल अपकेया को अंदर बला यह यह पक्या सलाम भाइ बाडी में जाने पुलीस बनने का आर्मान है सी आई बनना है आई पीएस आई पीएस भी चलेगा पुनका लेकिन इसके पास डिगरी का है सर आप उनके पास पाइसा है एक काम करो इसके नाम से विलासपुर युनिवर्सिटी से जाली सर्टिफिकेट बना लो ठीक वर्दी में मिलता हूँ वाई ठीकरी यह से लाने का काम मैं कर देता हूं मुझे दो कह देना की शॉट सर्किट में जल गई और जला देना लो पकड़ो आरो भाई यह रवी तु जूट इतना कॉंफिदेंस के साथ कैसे बोल लेता है वाट्सप पर अपने स्टेटस पड़ा है अगर जूट भी बोलो ना तो फिल टू कॉंफिदेंस के साथ के ओवर कॉंफिदेंस मैं केस लड़के आता हूं तुम लोग लड़ाई मत करना कि सकना में चले और किसा थक यारे बापू क्या बिल्ट अप है जैसे काम वाली चाय का ट्रेल आती है वही साइच लग रहा है ना बीच में चाय की केट्ली है और आजु बाजु काब सासर हाँ बेटा बोला बड़े बाबा तुम्हें नहीं अपने बेटे को बुलाया है शायद उसने सुना नहीं मेरे को मोलिया क्या मांगता ताइम क्या हुआ है पांच बचकर तैक कोट क्यों आरे अगर कोट ना आउं तो फिर कहां जाओ मैं पुलिस तुम्हारे खिलाफ रिपोर्ट लिखने को तैयारी नहीं है कोट का सहरा ना मिला तो जीते जी मर जाएंग है गला नहीं गुंडों से हार गया तो रवी ते जाए रही है यह पॉसिटिफ नहीं हो सकता है कॉल पर बिजी है सर काल ड्राप सर अगर तुम जैसी अउलाद मिले तो ना पुलिस स्टेशन की जरूरत पड़े और ना ही कोट की तुम तो वाकई मेरे बेटे से बढ़कर हो सरकारी दफतर से लेकर सुलब शौचाले तक लूट मची हुई है बेटा तुझे ही कुछ करना होगा यह नहीं नही है बी पॉजटिव भाईया अगर देश का नौजवान आप जैसा हो जाए तो कोई लड़की बे सहारा नहीं रहेगी तुम्हें देखकर ऐसा लग रहा है जैसे तुम हमारे अपने हो कि उसने बोला लाइक बेज माने दिया एक चमाट खीच के तुमसे मिलने बुड़्डा पाटी आए लिए नमस्कार बेटा आप सब लोग यहां क्या कर रहे हो अपने बेटे जैसा समझा है इसलिए मदद मांगने आए बाप बेटे से मदद नहीं मांगा करते ओडर करो रेटाइर्मेंट से मिले पैसों को हमने हाउजिंग स्कीमें लगाया लेकिन वो घर की बजाय वहां मॉल बना रहे हैं बैंक मेनेजर हमें पैसे नहीं दे रहा है पुलिस हमरा केस राजिस्टर ही नहीं कर रही है बाबू बिल्डर हमें कोट जाने से रोकता है इस सुमर में कहां जाएंगे बेटा, ना पैसे बचे हैं, ना ही रहने को घर है, तुम ही हमारी मदद कर सकते हो, बेटा, रख लो, बेटा, कहां से लाएं, मेरी पेंशिन के पैसे हैं, बेटा, ये बहुत कम है, बेटा, मुझे सिर्फ आशिरवाद चाहिए, वेटा, वो, वो रहाँ ब्लू शाट में, बगाव इने, आई, एकर, आई, ये क्या दाद अगरी है, अट, तेरी नाक से भी राजबरी निकालों, क्या रहे, पीवी से मिलता है, तब कैसे हसता है, पड़ा असंद से, आइसे हस के दे, दे, यह इतने सारे बुड़े बैंक में क्या कर रहे हैं अपने माबाब से भी ऐसे भाद करता है अब पहले दिन माबाब तेरा हाथ पकड़कर नर्सरी ले गए तब तुन्हें दुनिया देखी अब उन्हें कंधे पर बिठा कर तीर थी आत्रा करवा माबाब के चरणों में ही चन्नत है यह मैनेजर अहां रभी भाई आउट गोइंग चालू रागा हाथ रुका तो तेरे धड़कन रुखेंगी शुक्रिया बेटा भाई सबको दे दिया कंफरम हां गोड़ बॉय खुश्च ना ऑल हैपी बेटा हमारी मान तो कुछ पैसे तुम भी रख लो मैं आप लोगों से डारेक पैसे नहीं ले सकता वो दिन दूर नहीं जब मेरी शादी होगी अभी रख लीजिए लिफाफे में जब देना थेरा वाटसप रात को चार बार देखा है तुमको साब बुला रहा है चलो साब बुला रहा है डसेंगे था नहीं बोला साहेब? तुमको साब बुला रहा है, चलो. साब नतला कमिश्नर? नहीं. DSP, D.I.G, अरे नहीं बाबा. D.G. नहीं ना? और जी? नहीं रे? यूगोजी. होम मिनिस्टर ने बुलाया, चलो. होम मिनिस्टर. होम मिनिस्टर! आघ कर वागा कर विरुखा लिवा अंड नमस्ति सर अदावर जाए मेरे भाई पे हाथ उठाया दुनिया से उठा दूगा दुनिया से उठादू का मैं तो गुजराथ वापस जाता हूँ कि चलो मंडली ए रभी क्या बोला तो उसको कुछ नहीं अधे उंगले दिखा दिखा के धमकी तेरा था मैं काय को दूंगा तो उसके सामने पतां क्यों अधाया ओ डायलोग सुने नहीं तो एंट्री से शुरू करते हैं नमस्ते जी अधावर्जाई मेरे भाई को मारा तुने तू तो गया मन ने पता होता कि ये दाड़ी वालो धारो भाई है तो ये मुंडी धारी होती पूरा शहर थारे कदमों की धूल चाटे हैं और थारे भाई को मैं धूल चटाओ अपने असा सोचा कैसे सबके लिए धारा अरुद्वा हो मिनिस्टर का हुए अन्माजा साथी नाई तुस्सी मेरे रोल मोडल मेरे अन्न दाता थारी फोटो लोग पिच्छू की जेब में रखते हैं लेकिन मैं पारपास की जगा रखता हूँ देखेगा देखेगा अगर तुमारा मुझ पर शक्किया तो सरधर से अलग होगा बाई को समझा दे सम्झा उन्डाक हमें तमा की भालो बाशी हूँ प्रेम करू जो तने ए एक्स्प्रेशन बदल लो यह लोग समझ गे तो तुम जैसे पड़े लिखे लोग नहीं समझ पाए तो जाहिल ने ता कि अनपर पब्लिक का समझेगी जरा उनके रियक्शन तो देखो पब्लिक अफवा फैलाएगी एक बंदा आया और होम मिनिस्टर को वार्निंग दे कर चला गया अफवा का काला धुआ सबकी नाक में गुस जाएगा उससे होगा गया लोगों के फिपडों में हमारे नाम से डर की खासी होगी सेल्फ मार्केटिंग धंदामा नौक और फ्रों इसकी लेंग्विज से इसकी बॉड़ी लेंग्विज मैच नहीं कर रहे हैं लगता है बच्पन में चोट लगने से पागल होगे है अगर होम मिनिस्टर को पता चल गया कि तू उसकी फिर के लिए रा था तो व मेरी अर्दांगी नहीं अरे इस कुझर तेरे से फास्ट जा रही है जल्दी चल धोबन या तो इस्तरी वाली है मुझे लगते हॉस्पिट्र में पोचा मारने जा रही है अभे तेरी हाला के हाथ में आला है डॉक्टर है उस्थी है है कि मैं ठीक हो यार बितमिन डी ले रहे हो है कुछ भी बोल रही है यार ये देखो तुम्हारी मम्मी ने ये पिक्चर भेजिति है तुम्हारे होने वाले वह smart hair style है doctor मुझे आ शक्की आज doctor बनना है टंडे कर, एडमिशन का फॉर्म भर देगा, क्या, ये इसकी खुद की मर्सरीज है, और क्या, जाओ मैं तो सिर्ख फुल हो जाएगी, ओफर एक्सेप्ट किया की नहीं, अभी तक सोचा नहीं, अगर नहीं किया होगा ना तो मुझे बोल देना, मैं एक्सेप्ट कर लूँगी चलो, चलो, लेक्चर का टाइम हो गया, चलो, बाई, इधरा, वो मर्सरीज वाला तुझे इतना पसंद आया क्या, शीची, वो तुम ऐसे ही बोल रही थी, मेरी पसंद कुछ हटके है, ऊपर के दो बटन खुल ले, जिगर और बाजू में दम हो, और किसको पंच मारे ना, तो उसकी तारीफ क्योंकी, आंटी ने कहा उसे कन्विंस करो, श्वेता को भनक भी नहीं लगी, और आंटी का काम भी हो गया, लाक बाड़ा पे खुद का क्लिनिक खुलूँगा, एधरा, पोस्वोर अंगला, क्लास में चाहूँ, देखो ही है, चलिया, लोग मेले को सीट क गूम सकू, आप परमिशन आपो, जैसा गूमना गूम डिकड़ा, देखा मैं कमबाउंडर की तरह कोट पहन के गूमना नहीं वाला, पैंट भी पहननी पड़ेगी, औरे पैंट कोट तो पहन लेगा, बाद में उसे रिक्षा में गुमाएगा, क्या, मां सेडीज लेकर क्या हो तो? एक नंबार थान जाओंगरिग जाओंगरिग प्राद में नहीं के अंगर्ग कलीज पीजर आइज का से भी चूर्ट मेरा प्रेशन ना पिस्यू में है, क्यों मा... सीशाच पीज़ी को सेक्रेटर कुमागरिग यिस डॉक्टर कोट है, थांक यू दॉक्टर मेट्रो पोलीस, यह कोट इसके थौपडे पे सूट नहीं कर रहा, को इस डॉक्टर कोट वाइटी होता है, लाल कला लागे, चला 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 अई यू नियो नाई इन्जेक्शन? दक्टेर, दक्टेर लीड रिखिता हैं.. पड़्यान, किपनी माइपडू है? पर सुब्सक्राइब लुगे टोक्टेर.. अ मेरे को अच्यवा हो दिखना.. दॉक्क मेरे को ही ड्यूज्चिव हुगी है, ड्यूज्टेर… पॉसिटिव है तो रोता क्यों है बी पॉसिटिव बी हैपी इसकीज मी लास्ट येर वो मिस इंडिया आप ही थी ना कासी तो फसी तुम्हारा पेशेंट का है वो पेशेंट किदर गया का किदर और तो जाओ ट्रीट करो हड़ी जोडने के बाद पाथ साल की वारेंटी भी देता है आप और चाल चाल तका तो वो जो पेशेंट कर वे लागी क्यों हो ओवर एक्टिंग मत कर वे किसको बोलू ट्रीट्मेंट करने किसको बोलू इसको उसको चल इसका ट्रीट्मेंट कर किसका हा पहला तोड़ो पछी जोड़ो मेरे की का आटेक जिन्दा रहना है तो एक्टिंग कम कर ऐसे ट्रीट्मेंट करते हैं मुझसे बद्बू आ रही थी ऐसे पेन ठीक होगा उसका पेन मेरी देन है पेशन को बॉक पेन हो रहा है पूरी तर से बांदो अरे वाह पीरामीड वाली मम्मी लग रही है वरना शादी से पहले तलाग हो जाएगा इसा लग रहे जैसे चूजा अंदे से बाहर निकला ममी कि अट्र डाक्टर के हाथ में जादू है यह जादू कर रहा है यह कैसा इलाज था लेजर टीजर प्रीजर ट्रीट्मेंट आज ही सिखा कमान सेक्रेटरीज यह दोक्टर यह नहीं वाओ इकड़े काई जाला हमने पाइसा दिया लेकिन घार नहीं मिला किसको दिया यहां सिल्के कुर्ते और लुंगी में गूमता है ना उसी को दिया कि में अच्छा सिल्क खुमिता को दिया ए चलो रहे लेकर आतें तुम लोग क्या लिए खानग कर रहे दो पेर को उठा जाड दिया रहे वसवे गरने लिरा ने भचा कान के नीचे भजा के तुम लोग भी वसवी करने आयो सीं नहीं को पईशा क्या करेगा क्या तोड़ेगा इस विल्डी में मेरा कमसा है मुंसिमाल्टी को मैं टाइज देता हूँ यह कैसा लगा तुमें सिलिक के कुर्टे की लाज रेक्लिक है माणवली करते हैं हाई मेरे सल्की मेरे को देरी के पब्लिक में बाढ रही है पईसे लेके निच्चु आजा पुपर आओ ना टाइम नहीं तो मैं चला जाता हूँ दाओ मेरे एक है तेरी स्टार वजनेक स्टार वजनेक कड़क कड़क नोन है पूरे गिन्ना मत धीड कॉलेटी क्या वाद है अरे जो लगती मेरी लगती है बेन मना ले चंपागली वक्त पे आगे इसलिए तुम लोग बज गए नहीं तो तुम्हारा मगबरा बना देता ही ना सुधर बे नवाब साब किसी के नहीं बाबा वो क्या है कि मेरे अंदर का एक्टर भार आया था हिरो बनने बन गया जिरो भाग भूतने के यांदिया ये पिच्चर देखिए उसमें इरो था थेटर में लगी फरस्टे उतर गई स्टोरी सुनांगी जरा तो शब्द में बोलूगा तुम लोग ले रहे और मुझे उसे डराना है ऐसा डराया कि हरोएन कोमा में चली रास तक वापस नहीं आई फिल्म को नाम कि अश्या फिल्म बिना हिरो इन के बनी बनी वफिता का फैल लग रहा है सोना भी पहना है शाम को पार्टी तरफ से चक्ना मेरी तरफ से पीके टली बाभी आप दूड़ी की दखड़क सुनके लोगों के दिल दखटे थे और इसकी दखड़क सुन्दे लोग इसे कई औरी बिलाते यह नमोला कौन है यह विलन बनने आया था यही से कानी में ट्विस्ट ना मैंने इन दोनों की सेटिंग करा के शाधी करवादी तो तो तुम दोनो गर वाली अंदर वाली यह बताओ कि प्यार का मुरभा चखा की नहीं लंबे समय से चख रहा हूं एक दिन एक बड़ा धरेक्टर आया मतलब होलीवट का अच्छा बोला टाइडानिक टूमे में तुमको साइन करता हूं धासु फिंथी आगे बोलो मेरा लॉंचिंग पैल्ट पर फिल्म कंप्लीट कर डाली उसके बाद को फिल्म मिली दोती लोटा लपेट के गांग चला गया यह वापस क्यों आए यह शहर तरे बापका है तो तेरे बापका है अबेट थर कि मूँभन कर अपना तू तू तीटी शुपा यू कंटीदू जी उसके बाद इमरान के सा हुआ है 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 अधे अब अधर लग जाती तो है तो वही गोली खाया कर जो माय तुझे तो चलिया से मुझे भी गोली दो ना अबै तेरे काम की नहीं है यह गोली तो अधर तालूं अंदर अरे कुछ प्रॉब्लम हो गए लिए रोग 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 गाड़ी रोग कि एक्स्क्यूज मी बाजू बाजू हटो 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 अरे यह तो नाला सोपा रहा का है आरे माउशी का जाला आयो इदर काड़े काड़े गिर गया यह बंकर बंकर हेल्प करने के बचाए वीडियो बना रहा है चल निकल आए चाचा आइए संबलकर आप कहां जा रहे थे चाचा मेरी वाइफ की तविद ठीक नहीं है डॉक्टर ने कहा कि उसे खून की कमी है इसलिए में यह सेब खरीदें यहां चलाया था इतनी धूर क्यों अपने एरिये में नहीं मिलता क्या अपने हां पचास रुपे में एक सेब है जबकि यह आरे बेटे और बहु साथ नहीं रहते हैं रहते हैं बेटा एजी आप कहां चले गए थे चक्कर आगया सुबे से कहां थे आपको लेके इने कितनी चिंदा हो रही थी बाप के बनाए घर में कोई है सब लोगे रहे काई जला तीन करोड की डील तेरा बाप मेरे को बेच बाप कोई बेचता है क्या बेचता तो नहीं लेकिन तरे बाप पे मेरा दिल आ गया है मार्केट में ऐसा जुर्री वाला बाप कहीं मिलेगा इज नहीं बाप उसका कोई जोलजा पटा था क्या जवानी दिवानी होती है रहे मुझे नहीं लगता खरीद पाएगा बेच दालते है भाई यह लोग मार्केट भाव निकाल रहे है राक तो नहीं दे रहा है दोनों भावियों की कसम सिर्फ पापा को ही ले जाएंगे क्या क्यों सावा तीन करोड दो और आई को भी लेके जाओ आँ मुझे ये स्टील बॉडी वाला भुट डाई चाहिए भाई वान गेट वान फ्री पापा के साथ मम्मी एकदम फ्री नको नको सिर्फ पापा का पाईसा बोल अरे सारी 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 मम्मी के लिए ठेंगा और पापा के लि मिल रहा है खोली बेच के फिलाट लेंगे बाव और बढ़ना चाहिए लेकिन बलेगा के एक दिन का टाइम और मांग लुट अरे बोले गोले वो तेरे बापू को सस्ते में खरीद के उस पे खर्चा करके चमका के महंगे में बेचेगा एक बाटोके में गुसरी है पापा क अब बढ़ गया देखो राज बताऊंगा लेकिन 10% लूँगा तुम्हारे दादा की 10 करोड की प्रोपेटी तुम्हारे पापा नहीं जानते कि तुम्हारे दादा ने सटे वाजी में बहुत सारे पैसे कमायते दादी से चुपा गई जा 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 लंदिलमे करते हैं उनको अपना कले जा भी खेला देंगे चल निकल इंफोर्मेशन दी तो तुझे मार दूंगा जा बुला रहा है कि माजी आपके लिए नहीं नहीं साडिया लाई हूं आपके लिए पैंतोत लाए है पापा प्रूट्स गाओ जान मनाओ पुझे लिए प्रूट्स पापा के लिए टीशट लाया हूं कलर देख एक दम लाल मलाल हमसे जादा आपका ख्याल कौन रख सकता है अब आप किसे अवाक ऐसे करते हैं हमसे सीखो मौल्य वालो हाँ वेर इस यो भाभी थी नहीं सर्च ऑपरेशन करो डॉक्टर पट्टी वाला ये सटल दमेटर ठीक है हम बोलो क्या प्रब्लम है और ये कैसा डॉक्टर है ट्राइब के मने गड़ी लाता है यह उतर जाता है ठीक है क्या मैं ट्राइब लू बिलकुल लो स्टेरिंग केसा एक इसे चलता एक तम करमीर यह अन बच्शता अगलता आ सफ्टाम payoff है और्डिक केसे लगता है डिसको ब्रेकर गाडी में अयर बैग निकलता ठुकने के बाद नई निकला तो निकलेगा नई निकला तो निकलेगा सचला की गड़ी है ऐक्सिड्ट करके दिखाओक फिर मानूँगा पेशंट नहीं तुम्हाँ गाड़ी लूगा नहीं तुझे ठोक दूआ मेरा पीछा क्यों कर रहा हो क्यूंकि मेरा दिल कर रहा था तुम भी वहां जा रही हो जहां मेरा पेशन्ट है और तुम्हारा पेशन्ट पापेशन्ट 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 काड़ लो जी तुम्हारा पेशन्ट वहां है या तुम तो हड्डिक है डॉक्टर हो ना ओ वो क्या लिखाया एबी सेडी आती है एंटी और थात कान ना गला वो तीन चीज समाल सकता है मैं दो चीज नहीं समाल सकता हुआ हुआ रुख क्यों गई बेज़ तुलागा मट्ट मेरे कुछ पतेगी ट्राइ करते हैं अलेल को हालो लो अंदर कर चाही रुखो रही रुखो आ अधिवरी का खर्चा बच्चेका ये खुदिछ डॉक्टर है कि ग्रेविटी भरी नजरों से भाबी को खीच रहा हूं हाँ हाँ पेशन्ट की मेडिकल रिपोर्ट काफी इंप्रूव्मेंट बता रही है और अब लोग कौन है यह मेरी बहन है इसे दूसरे हास्पिटल में शिप्ट करना है एई ले चलो इसे तकले पागल हो गया है क्या यह अभी तक कोमा में है शुक्त यह बाई यह ठेला नहीं है जो गसीट रहा है इलाज चल रहा है हम लोग के ट्रीटमेंट में टांग मत अड़ा हमें भी इलाज करना आता है प्रेशन्ट को ले जाओ तो माज़डोकर खातो तो वर्जातो उसका तो पैकाफ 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 कर तो कर अ का तो नहीं है हुआ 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 यह लड़की को इंप्रेस करने के चकर में जोर से मार रहा है लेकिन पटेगी नहीं पटेगी भी और पतं कटेगी भी निकल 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 निकला समला निकला तू काय को रूगिया भाई माफ करना लगता अब डूंगरी मेडिकल से पासओत है गलती हो गई अई लाव चमड़ी है गोरी यही चमाजी छोरी आ गया मेरे सपनों का शहसादा उसने अपने दिल के वाड में खाट पिछा दी रहे और पॉजिशन में होने के नावते मैं सी एम से पूछता हूं कि क्या उन्हें नहीं पता कि हो मैं इस्टर शहर में गुंडागर्दी पहला रहे हैं सी एम को जवाब देना होगा और अगर हमें इस बात का सही जवाब नहीं मिला तो उन्हें रिजाइड करना होगा यह मैरे नहीं करवाया मैं जानता हूं तुम्हें यह पता होना चाहिए कि मैं एक सीम हो फिर से मेरे पास कोई शिकायत आई तो मुझे स्ट्रिक्ट एक्शन लेना पड़ेगा इस फर्स्ट एंड फाइनल वर्निग अवे है क्या मुला जब देखो सीम सीम की रड़ लगाता है तेरे पैदा होते ही तेरे माबापने तरे नाम सीम रखा था क्या कुर्सी पे तू बैठा है तो तू मैं बैठूगा तो मैं सीम दाट्सेट एड क्या मेरे धंकिदी तो विक्राम आविया उस सीम ने मुझे वर्निंग दी है उसे हटा के मुझे सीम बनना है कितने अमले है अपने पास यह कुछ बीच लोग होंगे पचास और खरीद लेंगे अच्छा सबका सपोर्ट मिलता ही अराउंस कर दो के सीम बनना क्या कोई खाने का काम है हलवा है क्यों यह हलवाई की ओलाद पॉलिटिक्स यह कैसा काम है जो इस देश में कोई भी कर सकता है मेरे साथ हम तुमारी काबियत देखकर तुम्हें यहां बुलवाया है थांकियो सार मैं सीम बनने वाला हूं सार तुम्हेरा साथ दोगे अगर इमानदारी से मेरा साथ दिया थो तुम्हें डीजी पि बनवा दूगा बाइबाद करोड में यह अपना दीन धरम सब बेच देंगे बस पच्चिस करोड मिल जाएगा मेरे गवनर से मिलने तक सारे मेलेस को करज़त के फार्म हाउस में ठराना थीक अच्छा सार अरे इसकी तो क्या हुआ ऐसा करके मैं भी सीम बन सकता हूं बन तो सकता है बकुडा लेकिन अगर मेरे पास इतना पैसा हो तो उसकी एफडी खुला के ब्याजी खाओ बॉम्बे वाली प्रॉपर्टी को बेच कर बारह हजार करोड मिलेंगे दो हजार करोड वाइट में दिखाएंगे और दस हजार करोड कैश मिलेंगे कल करजद के फार्माव से पैसे कलेक कर लीजे सर पता चला है कि करजद से एक ट्रक दस हजार करोड कैश लेकर निकल चुका है उन पैसों से वो हमारे पचास अमेले खरीदना चाहते हैं ऐसा हुआ तो वो सीम बन जाएगा बन जाने दो सीम अपनी पोस्ट बचाने के लिए पेकार के जगड़े नहीं चाहिए सर आपको कुछ करना ही होगा वो रावन्ट सीम बना तो स्टेट को लंका बना देगा आपको कुछ करना पड़ेगा क्या कर सकता हूँ जाके ट्रक के सामने लेड़ जाओं सर एक आदमी है जिसने होम मिनिस्टर को धंकी दी थी ये काम वही कर सकता है तो उससे कॉंटेट करो बिना डिटेल्स बताए उससे बात करो सर आपकी मदद चाहिए बोल क्या काम है हमारी एक ट्रांस्पोर्ट कंपनी है जिसका एक ट्रक चोरी हो गया है उसे आज कोई और चला रहा था और वो ट्रक देने से मना कर रहा है अगर आप ट्रक ला देंगे तो आपको 20 अजार रुपे दोंगा अगरो पैसे से मत तोल पैसा नहीं चीये यह बुढ़ों का पैसा नहीं है लेले ओ गरीबों के सलमान सुनाने क्या खोड़ा चने से दोस्ति करें तो खाएगा चले लेले सुन मेरी बात इससे पैसा नहीं होना चाहिए दंदे में नो क्प्रमाइज बी पोजिटिव बिस ट तंकू थंकू नए नोट दियें काम भी नए तरीके से करें गया कॉन सा बताते था है सर वहां देखिए वोट रखे कर दो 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 प्रवाइब आपको वाटसब में भेज देंगे ना क्या आपको यह बदबुआ रही है ले इत्तर लगा अभे आगे देख अरे इसमें अटो पाइलेट लगा यह रही है गुमा गुमा गाड़ी गुमा उसको ओवा टेक कर क्यात लगे गुमा लटेक कर दो में अरुआ टीजरे लो खवको भीजरतेज़LP वह ट Torah भूसा हो फाले वाएएब लगको गभ ये घहको वाहको व्यातनोबनलुमा झाल प्लीज जल्दी आओ इदर बदत करो मेरी तांग नहीं समाल सकता तो मेरे रास्ते में टांग की वड़ाई स्पीड बड़ी और दुरगट्टा गुड़ी चल टांग निकाल थैक्स बाईया है हलो सर हमारा ट्रक चोरी हो गया सर क्या कहा ट्रक चोरी हो गया किसने की एहिंबत वही आदमी जिसने आपको धंकी दी थी मुझे किसने धंकी दी थी देता हूं सर हेलू है कौन अबे तू पहले तू बता अबे हो मिनिस्टर सलाम नमस्ति आदाब वो ट्रक मेरा है अब पता चल गया ना मेरा ट्रक मुझे वापिस कर गदारी हो जाएगी क्या यह क्या बक रहा है तू 21,000 में कॉंट्रेक्ट लिया था किसने दिया कॉंट्रेक्ट चल भू है जानता हैं जानता हैं च्रुक में क्या है मैं क्या आए नुट्रक वापेस कर अग्या सब्सक्राण। तो गुच्राती मा बोलू है अपनी मौत को दावाद दे रहा है तो तेरी मौत का इंविटेशन कार छप गया है ऐसी मौत दूंगा की डॉक्टर भी पोस्तमोटम से इंकार कर देगा तू पेट्रोल बचा ट्रक में बैठ कर मैं खुदा रहा हूं तुझा नहीं पता मौत का ठेकेदार हूं मैं कर दो Elder भी कर देकेदार हूं पता प्रेवाद ऑ़ भी जे पुछासा राहा हूं प्रेवादर अज़ो प्रेवा आर मवे ठाएवादर वार इंकार झाल सूंगा लगा हूं है है हैं रिवार्स चाल मेरे घर में आके मेरे आदमियों को मारा मौत से डर नहीं लगता डेमो दे के क्या लगता है मौत से मेरी पुक पुकाती है पहले मेरे भाई को मारा और फिर मुझे सौरी बोलने का नाटक किया मगर मच से खिल रहा है तो तेरे को कोड़ वर्ड में बोला था ना तेरी आत्मा भटकेगी जिस दिन मेरी सटकेगी उस दिन बैंक में तेरे भाई की धुलाई की ताकि तुछ तक पहुंच सकूँ सब प्लैनिंग थी दुआखिर है कौन? हम दोनों के बापो का नाम एक इचे अनाथ तेरे मेरे बीच क्या रिष्टा है? वही रिष्टा जो एक भाई के बीच होता है मैं हाइद्राबाद के अनाथ आश्रम में पला और तू महराष्टर के अनाथ आश्रम में उन्होंने तेरी परवरिष अपनी सगी आलाद की तरह की और इस मकाम पर पहुचाया और तुने उसी देवता को मार डाला बच्चा समझ कर तुझे माफ करता रहा तू आज भी अनाथ बनकर सड़ रहा है और मेरी हैसियत हिमाले से भी उंची हो चुकी है कल जब सियम की कुरसी पर बैठूँगा तो सारा राजज जुक कर मुझे सलाम ठोकेगा ये है मेरा रुद्बा तेरे रुद्बे को घमन की दीमक ने पकट लिया है ऐसी जगा डसूंगा की पानी भी नहीं मांगेगा सार उठाने वाले साप का फन मरोड देता हूँ ये पेट की मरोड नहीं जो चुरन लेकर साफ हो जाए मेरे पाप के सामराज्य को किसी ने भी हिलाने की कोशिश की तो जिन्दा गाड़ गाड़ बिना बदला लिया अगर मैं गड़ गया तो जमीन भी मुझे वापस भैग देगी आदमी तेरे हत्यार तेरे सामराज्य तेरा सरवनाज्य तेरा लेकिन टाइम मेरा होगा पैसा वहीं पहुंचाया जहां उसे होना चाहिए था जिसके हक का पैसा है वो उसी को मिले ये मेरा फंडा है लोगों के पैसे लूटना और आयाशी करना तेरा धंदा है वसियत लिग डाल तेरी मौत का दिन मैंने फिक्स कर दिया है वीकेंड से पहले तेरा दियंड करूंगा वीकेंड पर में माबलेश वर स्ट्रॉवेरी खाने जारे लाओं मेरा जो उखाडना है उखाडने ना एको पॉइंड पर मिलूंगा और हां रिटन में ओला बुक मत करवाना क्योंकि उधर इस तेरी कबर बना कर वाइट चुना मारूंगा हम दोनों के बापों का नामे की चै अनाथ उन्होंने तेरी परवरिश अपनी सगी आउलाद की तरह की और इस मकाम पर पहुंचाया मेरा बेटा आज इसका जनम दिन इसे आशिरवाद दीजिए जीते रहों आज जितना आशिरवाद चाहिए ले ले क्योंकि कल आशिरवाद लेने के लिए तो जिन्दा नहीं बचेगा कि अधिर लूडों खेल के टाइम पास कर रहा हूं तू भी खेल प्रीमे काम करेगा अगर यह ओफिस मेरा है ऐसा केस ठोक दूंँ तो क्या होगा अलवाए क्या कोट में साबित करना पड़ेगा करेक्ट उसके बाद तो में क्लेम कर सकता है केस साच्चा हुए तो ठीक जूटा हुआ तो सलाखों के पीछे जूटे क्लेम को बेस बना कर हम लोग सबको नोटीस भेजेंगे उसके बाद ही सुरू होगी नव रात्री चलूंगली से टाइप राइटर पर लिखना शुरू क नोटीस ठीक है बेज देते हैं कि सब्सक्राइश करने वाले ने केस किया सर ये जिस जगह पे हमने मॉल बनाया है उसके ओनर शफी ने कोर्ट से नोटीस भेज आ है की हम वो मॉल खाली कर दें कौन शफी खीड़की से बाहर देखेए सर वो आटो ड्राइवर येस सर इतना बड़ा जगा उसका है हो कैना ही नो सर मुझे नहीं लगता राजू माइड भी सर पद्मामती कोण आये रे टेंट लिये गवारे सूरेने करे ले माहिंदर आजकल कोट में जितने भी केसिस आ रहे हैं सारे के सारे प्रॉपर्टी रिलेटिड है बड़ी अजीब बात है और इन सारे प्रॉपर्टी केसिस में होम मेनिस्टर की हर जगा 50% पार्टनर्शिप है और मेरा दावा है कि होम मेनिस्टर ये केस हार जाएगा कोई तो है जो होम मेनिस्टर को टार्गट कर रहे है तुम्हारी जमीन पर क्लेम किया गया है अगर वो जमीन तुम्हारी है प्रूफ करने के लिए कोई सुबूत पेश करो ये रहे पेपर सर्वे नंबर 100 और 101 हमारे के नाम पर है जिन सर्वे नंबर्स की ये बात कर रहे हैं सरकार उसे वापस लेने और गरीबों को देने का ओर्डर कभी का इशू कर चुकी है यह उसकी कॉपी है सर कि सर उस जमीन के सेल ओर्डर की पेपर मेरे क्लाइन के नाम है आप चाहें तो इनने देख सकते हैं कि यह रॉनर यह जमीन या तो सरकार के पास होनी चाहिए थी या फिर गरीबों के नाम इस जमीन को खरीदना या बेचना जुर्म है सरकारी कागजात पर इसका जिक्र किया गया है और यह इसका सबूत कि रतन को कोट में पेश किया दाए सरकार बचपन से सड़क पर बैट कर जूते सिल रहा हूं मेरे बाप दादा भी यही करते थे और मेरी आने वाली पीड़ी भी शायद यही काम करते करते मर जाएगी कुछ साल पहले तक वो जमीन खाली पड़ी थी फिर एक दिन सरकारी लोग आये और कहा कि यहाँ गरीबों के लिए घर बनेगा पर पता नहीं पिर क्या हुआ वहाँ एक होटल खड़ा हो गया जानता था कुछ तो गलत हो रहा है पर यहाँ गरीब की कौन सुनता है एक दिन एक आदमी आया उसने सपना दिखाया कि हमारे दिन बदलने वाले हैं मेरा उस जमीन से कोई वास्ता नहीं जब तक हाद पैर चलेंगे चपने सीता रहूंगा लेकिन उसका शुक्र गुजार ह जिसने हमारे भारे में सोचा हां यह सारी जमीने जनकल्यान के लिए एलॉट की गई थी इन सरकारी जमीनों को दो सो गरीब परिवारों में बराबर बांड दिया जाए अदालत के शुक्म को फोरण लागू किया जाए साश टंग दंडवत प्रणाम खबर मीली अभी तो सिर्फ हाथ से जमीन निकल गई है छपपर भी उड़ेगा यह है चार कोप के ररवी का प्रकोप इतना संदा काई को कोमा में चला गया डाइरेक्ट तीसरा अटेक दूं क्या बेर चल तुझे बाइपास सर्जरी से निकालने के लिए एक एंटिबायोटिक देता हूं जिस गौतमी को तुने मारा वो मेरी बहन है वो मेरी हिफाज़त में है ले जाओ इसे तेरे जुल्म की हवेली पर गिद्दो ने बसेरा कर लिया है तू तो गयो करोडों का नुक्षान करवा के रवी अभी भी जिंदा है और आप यहां कुर्सी पे अराम से मैठे हुए इतना एगो सेहत के लिए अच्छा नहीं अरे क्या है वही तुम सब मुझे ऐसे देख रहे हो जिसने मैं कोई मुझरिम हूँ चलो हमें गेम खेलते हैं सच्चाई बताओ और इनाम पाओ बताओ मैं कैसा हूँ बाबु मोशाय आप सिंसेर लीड हो रहें सीम बोने का आलिटी तो फिल्म स्टार जेसी है नेता जी गुस्से में है कच्छोरी भी चाष्णी में डूबा के खिला चांत में दागे लेकिन आप नहीं सर आप एथ थोड़ा सा एगो है तुम बताओ भाई आप बहुत स्मार्ट हैं अभी शान्त हैं यानि कुछ दूर का सोच रहे ह कहता है कि मुझ में इगो है इगो है क्या नहीं सर बाबु मुशाय इगो का इभी नौई हसार स्यम्बोने का अरे मैंने इसे इगो नहीं बल्कि इसे एलिफंट पढ़ा है सही बोलना आपने जो भी पढ़ा है सही पढ़ा है एक बुलट सोस की बोलती बन कर सकता हूं पर अ दूब निकालो उस है, दोनों को साथ मारूंगा यही यही है? यह राहू, यह जीप रवी की है? नई, तेजा की है. ले, मुझे लगा रवी तेजा की है. वही वही। चल सिद्धा हुजा, आवी क्यों… आईने में पॉमेरियन डॉगीज दिख रहे हैं उन्हें हड़ी डालकर अभी आटाओं अँटी इधर पॉपलेट मार्केट की तर है में पॉपलेट नहीं करते हैं अंकल यह हैरस्टाइल को मैंने कहीं देखा है यह और यह वाला वाट न्यू लूक नहीं देखा है यह और रेजुमे प्लीज मैं शनी मंदिर के बार तेल बेचता हूं अरे देवा गोट्या तू वही तेल वापस इसे बेचता हूं अरे तमारो रेजूम लोगों की लाइफ में शनी लाता हो अरे अरे मैं तो आक से मच्छर मर रहा हूं लेकिन तुझे तेरा काम याद है कि भूल गया अभी आया क्या मैं इसकी जासुजी कर रहे हुआ हम अभी बरी गयो जिंगे लाग वहां मिल गया हम लोग के साथ ही है गांडा समझाए क्या चल फोन रख ओके जल्दी मैटो पेट्रोल महेंगा हो गया है ठाइक यू मैप अपलेट के दर्शन करके आपा हूं अधिके लव यू राजा तेरा दिमाग खराब हो गया क्या पहले उसको मेक अप करेंगे फिर विटामिन डी का इंजेक्शन और प्रोटीन सेख पिला के लेके आते हैं चल फोन इडियाट्स यह लोग नहीं सुधरनार इकड़े काय खरेला वह दरसल हमने ऑनलाइन पांच ट्रक मच्छी खरी किये त वह कोमा में गज्रे लगाएगी अब कोमा लगा फुल स्टॉप ने लगाए फूल फ्रेश रहते आज ने तो कल लगाएगी यू फूल सही चिपकार ने सब्भी बड़ा अब क्या बक्या पापलेट ले लिए लिए बूल भी ले लिए लिए अब चूड़ी लेकर आओ जब देना क्या सीपीजी घर पे नहीं है वहीच है अरे के तु यह तो कमिशनर का गर है ना अरे हां यह तो अपने को चूना लगा के कमिशनर के घर में घुज़ गया बोच्छा अब फोन करता हूँ फोन करता हूँ सर बोलो भाई मेरा इनाम तयार रखोने ख़बर सुनो यह रवी तेजा की बेन गवता भी बंगाली कमिशनर के घर पे है तेजा की बेहन तेरे घर पे कैसे अब हमाड़ गोड में हेलो सुजैन इस मैडम हाउज होम तुमें को औरे बाबा मैं तुमारी साब की बेटी के मां का सिंदूर इसे बीच से काटो इसमें मसाला भरो और रापचिक पापलेट बनाओ नाव यू गो पहली बार जवाई ने घर में कदम रखा आरती उतारने वाला कोई नहीं है बीवी स्वाम जय जगदीश हरे स्वाम जय जगदीश हरे देखो कौन है हलो आरे शुनो कोई घर पे आये था आपकी बेटी का होने वाला मरद क्या घर गोल करता है फोन राख कोई गालत फामिली हुआ है सर हम खुद आगे चाक करता है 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 अगालोड़ फ्लेट्स वनाता हूं है घर गालूँ है ब्लेट्स वनाता हूं साब सीड़ी खिलना पड़ेगा मैं सीड़ी चड़ रहा हूँ अच्छे आया अच्छे आया सापने काटा आओ ये तिरा पल्लू प्यार बढ़ेगा हलो हलो कौन सा पर्फूम लगाती हो कौमल मुलायं खिली-खिली तु इच्छे मेरी गुलाब के कली फिर छे आया इस बार सापने डसा लाइसेंस नहीं है लाइसेंस नहीं है शाइलेंस इंसुर्स बढ़ टो बंपर पर्मित लाइफ लाइफ-लांग वेलिड कल इसी टाइम पर आऊंगा लाल साडी लेकर नहीं नहीं कल पापा गर पर लेकर अधी मरी गया के लो मेरी प्रीटिका औरने वाला इकपापती अल्ट मरीटा करकू स hélas और अनगा युक्तन है उसमें अर्मान नहीं यह याद नहीं आता है पडव यह लेन कि तर थो शुना है उसी व्युमर का डाय लोग है सर् earrings इधर फिल्मी डायलोग मालेगा तो हम गॉली मालेगा हुआ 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 है यह सब क्या है अली क्या हुआ हां बहुत मारा रहे जल्दी आटो लेकर आजा हां बोलियो डॉक्तर गॉतमी के इंग्जेक्शन खतम हो चुकी है जल्दी से ले आओ जी अभी लेकर आता हूं अखिर हुआ क्या था तुझे मारा क्यों तुम्हारा फोन आने के ठीक दस मिनट के बाद कुछ लोग तुम्हारे बहन को ढूटती मैंने कुछ नहीं बोला फोन आने के बाद इसकी तो माता क्यों बीट रहा है हमारे फोन रेकॉर्ड हो रहे है अट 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 एवियार हॉस्पिटल से उसे फोन क्या गया था मतलब उसकी बहन वही है उसके घर से हॉस्पिटल की दूरी 10 किलोमेटर है और हमारे यहां से पांच किलोमेटर की दूरी है उसका सिग्नल इस वक्त हॉस्पिटल की तरफ ही ट्रैवल कर रहा है और हम प्रफॹस्पिटल को कर दो यूजम हो दोड़े नाओ यूसे लूझ दरूरे, राद फिरसे छिए मारे, यूज मेंके दार बारी, यू डूम अड़े, यूम इसका नाको वान रारे, यूम ऑने अचिके दोगादा दरूज नद BBQ अरूरे, यूमें हो पाड़े, यूत नरूरे, यूमें होता जाना, यू आगा रवी क्या हुआ इसे ले जाना होगा तुम पागल हो गए हो क्या इसे ले जाना रिस्की होगा यहां रखने में ज्यादा रिस्क है आप पुलड़की दे रहे करुब झाया रहे जाली जाली निकलो निकलो बगा, बगा! पाहर, निकलो! जोज़ा, जोज़ा, जोज़ा! जोज़ा! डर्मारी! मों, बघ्रायक, बखुआ काने क्फेला, बार निकलो! इसे ले जाना रिस्की होगा यहां रखने में ज्यादा रिस्क है होम मिनिस्टर को चूना लगाया यह क्या पागलपन है इसके लिए तुमने अपनी जान दाव पर लगा दी और तुम्हें मेरी बिल्कुल परवानी उस दिन जान पर खेल कर इसे बचाये तो इंप्रेस हो गई थी आज क्या हुआ तुम्हें पहले तुम्हारों के लिए जीते थे लेकिन अब मैं तुम्हारी जी रही हूं मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूं मैं तुम्हारे साथ जन्मो जन्मो तक रहना चाहती हूं तुम्हें ये मारकाट छोड़नी होगी दुनिया में अपने लिए तो सब जीते हैं लेकिन अपना जीवन दाओं पर लगा कर दूसरों के लिए जीना ही जीवन है मैं ऐसा ही हूँ गौत्मी जीएगी या नहीं ये कोई नहीं जानता लेकिन तुम मुझे जीते जी क्यों मारना चाहते हो क्या इसकी जान मुझसे ज्यादा प्यारी है चुप हो जाओ अगर मेरे पास सो जान होगी ना तो भी मैं इस पे कुर्बान कर दूँगा अगर साक्षात या मराज भी से लेने आए ना तो अकेले उसका सामना करूँगा इस रनात को सबसे पहले भाई का दरजा इस बहन ने दिया इसे नहीं छोड़ूँगा आख खुलते ही माबाप का साया सर से उड़ गया स्कूल में किताबों के पन्ने पलटने के बजाए मैं सडकों पर कागस चुनने लगा जहां पर सूरज ढलता मैं धर्ती मा की गोद में वहीं पर सोजा था ए बेटा ओठ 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 आ मेरे साथ दुनिया में आज भी अच्छे लोग हैं जो दूसरों की मदद करते हैं ये बात बच्पन से ही मेरे दिल में घर कर गई और मैंने ठान लिया कि मैं अपना जीवन दूसरों के लिए अर्पित कर दूँगा अ कि एक दिन रेल्वे पटरी के पास मैं बिखर हुए कागस के पन्ने के काम कषिमी बेटा स्यूप जा जाओ जाओ बेंद एप्यारी इंस बहुत नहीं कि प्रेन आ रही है, हट्टो! अम्मा, अम्मा, इसका खयाल रखना, जो बजाओ, क्यों रही है, अच्छे बच्चे रोते नहीं, चलो मैं तुम्हें जूला जूलाता हूँ, अब रात हो गई, यह सोजा हो है, सुबह हम लोग खेलेंगे, डॉक्टर साब, डॉक्टर साब, देखिये न, मेरी बेट को तेज बुखार है, इसे बुखार नहीं है, बेटा, भूख लगी है, मा से कहुए से दूद पिलाएं, ओए तू पैसे की चिंता ना कर, मुझे बस खूण लागे दे, समझ गया, हाँ, समझ गया, सर, रुकिये, सर, मेरी बात सुनिये, रुकिये सर, क्या हुआ, डॉक्टर ने कहा है, अगर इने खून नहीं चड़ाया, तो यह नहीं बचेंगे, सर, मैं देता हूना खून, कितना खून चाहिए आपको, बच्चे का खून लेके मैं क्या करूँगा, चल जाए यहां से, ऐ मेरा खून बहुत मीट है, मैं चोकलेट खाता हूना, बच्चे खून दान नहीं करते हैं, तू जा यहां से, ले लो ना अंकल, मैं किसी को नहीं बोलूँगा, बेठा, यहां आओ, और तूसी फिकर ना करो, चल्दी ठीक हो जाओगे, तुमने जानते हो क्या, नहीं अंकल, तो खून क्यों देना चाहते हो, मुझे पैसे चाहिए इसलिए, और पैसे क्यों चाहिए, मेरी बेहन ने दो दिन से कुछ नहीं खाया, इसलिए रो रही है, पैसे मिल जाए, तो इसके लिए मैं दूध खरीदूगा, तुम्हारी सगी बेहन है, हां अंकल, नहीं अंकल, इस अम्मा ट्रेंज से टकरांके मर गई और मुझसे वचन लिया है, कि इसका ख्याल रखना, अब ये मेरी जिम्मिदारी अरी है, मुझे इसका ख्याल रखना है, लाला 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 चलो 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 पीलो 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 औहाँ चले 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 वो देखो वो देखो ये सब लोग कौन है आज के बाद से बच्चे तुम्हारे भाई हैं और तुम्हारी बेहने हैं इतना बड़ा परिवार पाकियों में बहुत खुशुँ पिताजी क्या हुआ बटा बाबुजी ये पास हो गई तैंक्यो पिताजी मैं चाहता हूं बेटा कि यहां का कामकाच तुम समालो पूरी लगन से काम करो मैं दो महने के लिए दिल्ली जा रहा हूं ये अशिर्वाद देज़े पताजी महेंगी इपने का लाची बड़ी ओकल फोटोग्राफर बनना स्माइल एई हटना ये ठीक है ये अच्छों को यहां से शिफ्ट कर दो आशिर्वाद देजे पताजी क्या बात है बेटा मुझे मुंबाई में न्यूस रिपोर्टर की ज पैंक यू पधाई हो तुम्हें खुशी नहीं हुई क्या बहिया जूब तो ठीक है मुंबई जाना अच्छा नहीं लग रहा है इस तरह से बात नहीं करते आइसके बिना मैं कैसे जी सकूंगा प्लीज प्लीज बिना मैं कैसे जी उनगा अपनी बहन के लिए प्लीज पर जिस बहन ने मेरी कलाई पर रक्षा का धागा बांदा था, उसकी रक्षा करना मेरा फर्स है. सब ठीक है, सर? अगर मेरी बहन बच पाई तो इनकी वज़ा से. गौत्वे! गौत्वे, क्या हुआ? गौत्वे! कुछ भूती क्यों नहीं? मेरी बात का जवाब है. कौन है वो लोक्त? हलो, हलो, I'll take care of your sister. एक काम करो, वरुन मुंबई आजा. इनका कॉल आते ही मैं मुंबई पहुचा, ये मुझे स्टेशन पर लेने आए थे, लेकिन अंजाने में हम दोनों में हाता पाई हो गई. फिर फोन करने के बाद मुझे पता चला, कि इनी के घर पर मेरी बहन है. और हमने गौतमी को हॉस्पिटल शिफ्ट किया. आप IPS आफिसर है, कुछ कीजिए सर. कुछ नहीं कर सकता मैं. IPS आफिसर बना ता कि लोगों की सेवा कर सकूँ. IPS. हम सिर्फ महरे बनकर रहे गए इन पुलिटिशन्स के. सिस्टम ने उनका खुलाम बना दिया है. उनकी कुरसी के आस पास मन रहाते हैं. उससे ज़्यादा हमारी आउकात नहीं. उनके दिन भर गए. एक-एक को घर में गुस कर मारूँगा. ऐसी मोत मारूँगा कि उनका पोस्ट मॉटम भी नहीं हो पाएगा. बच्चों जैसी बातें मत करो. वो हूम मिनिस्टर है. उसके घर की देली सपार करने से पहले तुम दुनिया से पार हो जाओगे. जो भी करना है, होश्यारी से करना है. अब तुम बनोगे अर्जुन और मैं बनूगा क्रिश्न. हो मिनिस्टर की सारी खुफिया इंफर्मेशन इन्होंने मुझे दी. एक जिम्मेदार पुलिस वाले की तरह इन्होंने मेरी हेल्प की. उन राक्षसों के खिलाफ इसने अकेले ही युद छेड़ा है, बेना अपनी जान की परवा किये. दिल का ही राही. सारी. होता है. अभी तक वहां से फोन नहीं आया, हम लग इंतिसार करें. सर, रिपोर्टर गौत मी डिश्चार्ज हो गई है. हॉस्पिटल के M.D. रगुराम से मेरी बात हुई है, और उने भी ये नहीं पता कि उसे कहां शिफ्ट किया गया है. कुछ भी करके ढूड़ा उ तुम, रहू. हाँ, मुटा भाई. ठासु मनली आ गई? बेवड़ा काया है? कॉमन भावी कित है? अप उनको क्यू बुला है, भाई? बिना जूड बोले अपनी जिंदेगी पे रोश्नी डाल. फुकरण की पीने के बाद मैं बहुत सच-सच बोलता हु. मालू में. शराब, करेगा लिवर खराब. ठोड़ी पी, कॉमन भावी को टुन कर डाल. हाँ, शुरो जा. एक बार में सवंदर बेगे, वहाँ पे सीप की जगा रमेश किप्पी मिल गए. बोले छोले टू तू तूम करो. बारेक पॉइंट पया. उधर ही चारे लाओ. फिल्म क्या बोला तू छोले टू? मेन मेन सिन बता. ठाकुर साब नए हाथ लगवा कर बसंती को लेके मेले में घूम रहे हैं. और बसंती करना चूस रही है. क्या दिवाग पाया है? गबबर ने मौसी के साथ शादी कर लिए और शॉट और स्वीट फैमली बसा लिए. सूर्वा भुपाली के स्टोरी में जान डालने के लिए करना बड़ता है. बहुत जान डाल रहा है. आप दोनों ने कभी साथ में काम नहीं किया? किया कि उन्हें ओफर भी आया था. बड़े डिरेक्टर ने दिया था. फ्रंट रवाजा बोलके मैंने बला टूसाइड दोर नाम रखो. बहुत अच्छा परफॉरमस दें. ये डबल मिनिंग में मज्जा मैं सच बोल रहा हूँ. वैसा डबल मिनिंग नहीं सार. परफॉरमस मतलब एक्टिंग, डांसिंग दोनों. अरे डांसिंग में इसका पैर कोई नहीं बड़ता है. मोटी मोटी एक ऐसा ना चाहिए. बढ़ क्यों भूखे शेरों को डाना डाल रही है? चल चक्ली गली से कपने धोकर आते हैं. मेरे को पहले से घ्यान था. मदीरा की खुच्बू से प्यासे कवे जरूर आएंगे. पिटकर खाओगे या खाकर पिटोगे? तुने बताया नहीं यहां दारू पाल्टी भी है? कैसा दोस्ते बताया नहीं? बिर्यानी भी है. देखने इसने मुझे बताया नहीं. काई को न अगर एसी बात है, तो पहले हमको चेक करना पड़ेगा माल असली है के नकली. चल टेस्टिंग करा. मोडा भाई, थारा मंतली कितने का पैकेज है? यह कॉल के पैकेज का पूछ रहा है या डेटा के? छे-छे-छे, पगार पूछ तो रहे. छे-छे, सेलेरी तंखवा पगा सुना था, लेकिन हाथ-पैर तुड़वाने कभी होता है? चुमत्या, होता है. खा मारी करता है, मम्मी. लाइफ की सिक्योरिटी नहीं किया क्या? सिक्योरिटी तो बोच्मेन करता है. अपने गणिया ने नेता जी के लिए काम करके खुद के हाथ-पैर भी तुडवा दिये होस्पिटल में खाटला लग जाता, कितने दिनका? छे महीने ऐने चे महीने का लग गया. आरे-धर भी तुड़ रिसलास अरे मरने के बाद लावार इसलास बनो गया? थारे बच्चे, कौनो स्कूल में जाया है? अरे श्कूल में क्यों जाएगा? मेरा बेटा चाई की टप के लिए कीलिंग और विक्रम भाई के लिए लेंड ग्रेविंग बोले तो खुद का बिजनस करने का आइडिया बता हूं जल्दी से बता हो मिनिस्टर के लिए जो जमीन पर कभजा किया है अब उसी जमीन पर अपना कभजा जमाओ अरे आइडिया तो सॉलिड छे बापू जले वे स्वीट पटेटो वह सिमकार का नहीं इल्लीगल दारु का ठेका चलाने का फोर्म था मुकेश अनील रत्तन विजय विजय के नाम से जो शॉप है वो तुमारी हुई उसके कब्जा करके कब्जा दिलाने का काम मेरा ये विजय हिमालया नहीं भागेगा प्रेंडी भाई जहां तक नजर जा रही है वो जमीन पर कब्जा कर लेते हैं और उधर भी पूरी की पूरी जमीन कि ये बोर्ड किसने लगाया उखाड़ इसे अरी मम्मी ना सम बोर्ड को हाथ मत लगा ना प्रोब्लेम क्या है बोल तुम्हें अरेस्ट करने आए हैं मेरे को बड़े से बड़ा IPS भी नहीं चूँ सकता मेरे पास एक्सिलेटर बेल है एक्सिलेटर बेल ये का है क्या ये बक कर च्छाट ये मेरा कार्पेंटर स्टाइल है कार्पेंटर बना करने क्पेंटर नहीं रहे ग Für. अब यह कॉट बोला वही अ चला एक नंबर का पाले अगर यहा रुका तो सारे के सारे अमेले हमारी तरफ आ गए हैं सर उसने हमारे सभी आपने खरीद लिये हमारी जमीनों पर भी कब्जा कर लिया ऐसा तूफान से पहले की खामोशी को वो मेरी कमजोरी समझ रहा है उसकी बहन का इलाज करने वाली डॉक्टर का कुछ इलाज करो आ व मीन, सूपर अजीना मालविका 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 स्पीकर उनकर मेरी घुलामी करनी की बजायत उसके तलवे चाट रहा है तू उसे सपोर्ट करता रहा है और तेरी बीवी उसकी बहन को भनक तक नहीं लगने दी हमें दूनों मिया बीवी कान खोल के सुनो फिर इससे उस अनाथ को सपोर्ट किया न तो तुम्हारे बच्चे अनाथ हो जाएंगे यह अनाथों के देवता तू जिसकी भी हेल्प लेगा न तू बाद में पहले वो मरेगा तेरी वजह से आज बच्चों की यह हालत है तेरी वजह से आज बच्चों की यह हालत है छोटो रूप जाएंगे बच्चों की यह हालत है कोहे उसे बच्चों, ब्लेज बच्चाओ फीर मतो राहा, अँमनों कुछ करते है अपप्चों कुछी करना, हाराम है बटा बटा मेरी बात सोनन, ऐसा मत कर मतलगा बथा मेरा बेट्रकों बचालो झोटो, ऐसा मत कर बटा बटा मां की बात सुन मैंना ले चुटू मैं चुटू नहीं मेरा बेटा मेरा बच्चा चुटू मेरा बच्चा शरम नहीं आती इसी दिन के लिए माने बढ़ा किया था चुटू क्यों किया इसा क्यों किया क्यों किया आफिर ऐसी कौन सी वजय थी जो तो खुद की जान लेने चला था मेरा जी के कोई फाइदा नहीं है मा का सपना था कि मैं पुलीस में जाओ तेरे पापा पुलीस है तू भी बढ़ाओ के पुलीस वाला बनना और देश की सेवा करना मा बच्पन से यही बोलती थी जब पुलीस में सिलेक्शन नहीं वा तो मैं क्या करता पुलीस वाला बनने के लिए मैंने दिलो जाद से महनत की मेरा जी के कोई फाइदा नहीं तू पुलीस नहीं बन सका कोई बात नहीं लेकिन तेरी जिंदगी मेरे लिए उससे कहीं बढ़ करें आज के बाद ऐसी बेवों को भी पिर कभी मत करना तुझे मेरी गजब पुलीस के लिए यह जरूर पुलीस ऑफिसर बनेगा अगली बार अच्छी तैयारी करना तैयारी करके क्या होगा आप एक मिट रुकिए मेरे चार दोस्त अल्रेडी सुसाइड कर चुके हैं एक को मीडिया ने निमोनिया बताया दूसरे को गल्फरिंड ने धोका दिया तीसरे को ट्रक ने उड़ा दिया चौधे अपनी जान दे दी यह सब मीडिया की बनाइवी मन घड़नत रिपोर्ट से पूरे का पूरा सिस्टम करप्टे सर बैटा पुलिस की नौकरी के लिए इसने दिन रात महनत की है फिर भी पुलिस में भरती नहीं हो पाया मैंनत मस्दूरी से पाई-पाई जोड कर इसे पढ़ाया ताकि मैं इसे पुलिस बना सकूँ पर ब्राष्टाचार ने इसके इरादों को पूरी दर असे तोड़ कर रख दिया बिटा अगर इसी तरह आत्मात्या करते रहे तो करप्शन और बढ़ेगा माने तुम्हें क्या इसी दिन के लिए पाल पोस्कर बढ़ा किया था कि वो तुम्हारी अर्थी उठाए खाक ही वर्दी तयार रख बात जचेगा उसमें यह क्या हुआ बेटे की मौत कैसे हुई प्यार में धोखा खाने से आपके संस्कार इतने हलके ने की वो इस वज़ा से जान देता मुझे असली वज़े जाननी है तुम सही कह रहे हो उसे प्यार में कोई दोखा नहीं मिला पुलीस की नौकरी नहीं मिलने की वज़े से जान दी कि मेरा बेटा चेंपियन था हम पुलीस सेलेक्शन में लॉंग जंप का रिकर्ड थी पॉइंट फाइम मिटर ठा उसने चार मिटर का रिकॉर्ड बनाया है는 हाई जंप का रिकॉर्ड 1.2 मीटर था मेरे बेटे का रिकॉर्ड 1.4 मीटर 800 मीटर की दौड के लिए 170 सेकेंड का रिकॉर्ड है मेरे बेटे का 150 सेकेंड और रिश्वत का रिकॉर्ड 50 लाक रुपए मेरे बेटा फेल हो गया पता है क्यों क्योंकि मैं इक हीमाणार आदमी हूँ और मेरे रिश्वत का पैसा नहीं दे सका इसलिए उसने जयान दे दिना हर सरकारी दफ्तर में लूट और रिश्वत खोरी है इसलिए मेरा बेटा रिश्वत खोरों की बेड़ चड़ गया मार दिया उन लोगों ने उसे उस दिन तुम्हें देखकर उमीद के किरन नजर आई कि तुम ही कुछ कर सकते हो मैं तुम से मिलने भी आया लेकिन जब सीड़ियां चड़ने लगा तो मुझे अपने बेटियों की आद आई कि अपने भाई को खोकर ये तीनों पहले से दुखी है अगर मैं होम मिनिस्टर के ह मातों मारा गया तुम इनका क्या होगा कौन देखेगा इने कौन समालेगा एक मिनिट कह देना कि शॉर्ट सर्किट में जल गई और जला देना लो पकड़ो आरो भाई ये लो इसमें पचास हजार जिंदगियां कैद है अगर दम है तो मेरे बेटी की तरह मरने से बचा लो इने सिस्टम को करप्शन का वाइरस लग गया है अगले 72 घंटे में हमारे हिंदुस्तान के 50,000 काबिल नौजवान खाकी वर्दी में नजर आएंगे वो भी बिना किसी रिश्वत की या आपके इस बेटी का एक बाप सिफाता है उठो, जागो और तब तक न रुको जब तक तुम्हें अपना लक्ष न मिले स्वामी जी ने दुनिया को ये संदेश दिया युवाओं को आगे आना होगा, जाग रुख होना होगा मेरा भी यही संदेश है अपना संदेश अपने पास रख पहले स्वामी जी के अदर्श पर तूखुच चल क्या बक्वास कर रहे हो, बक्वास तुम लोग करते हो क्या आप साबित कर सकते हैं क्या आप सच बोल रहे हैं जनता के इस रक्षक ने रिश्वत की सेच पर लेड़कर पचास हजार जवानों के भविश्य की सुली चड़ा दी यह किसी दलाल से कम नहीं है कि पहले यह बताओ तुम अपने होश में तो हो मरना जो दिखाऊंगा उससे थारे होश उड़ जाएंगे पॉलिस भरती में होने वाले फ्रॉड का सबूत कि दिमाग के टत्ती जाम हो गये दें रात मैमेने करके पुलिस भरती के दिए फिर जवान वर के जवानों की मेरिट ले स्ष इन जिसमें कोई सफाय कर्मी का बेटा है पानीपुरी वाले वाले का भजी वाले का कोई कोई ड्राइवर का कोई कंड़क्टर का कोई क्लीनर का इसमें कोई बड़े बाप की आउलाद नहीं है हमारे साथ इतना बड़ा धोका किया भगवान आपको कभी माफ नहीं करेगा हाँ भईया इस आदमी ने हमें धोका दिया है इसकी वज़े से ना जौब मिली ना मिलेगी मेरा दिमाग खराब था कि 500 रुपे दे के इस कॉन्फरेंस में एक करप्ट आप्मी की जूटी बखवा सुनने चला आया कि अब साबित कर सकते हैं दो भी तलाओ के सिया यहां मौजूद है आयला है साब उपर आने का कश्ट करेंगे नवस्ते साब कैसा है बोले तो कुछ खाना विना खाया के नहीं आशा से यह पुलिस नहीं चोर लग रहा है एजुकेशन बहुत पड़े लापुन फटे तक कौन सी युनिवर्सिटी से राजावाडी मेडिकल पुलिस युनिवस्टी कौन से साल में अभे कौन से साल में किया था जिस साल मुंबई में पानी बढ़ा था उसी साल पुलिस का काम क्या होता है घरीबों की खुकाई करना गुंढों सफता लेना चोर को पकड़ा पोलिस की शॉब के लिए 25 लाग दिया और पॉस्टिंग के लिए 25 लाग अलग से 50 लाग में किसी गरीब का हग छिनकर उसे खुद्खुशी करने पर मजबूर किया यह है अखंड हिंदुस्तान के खंडित नेता सब कुछ समझा गया मेरा स्टाफ इसका जिम्मेदार है एक इंक्वारी बिठाऊंगा तेन दिन में रिपोर्ट दूँगा आपको सच को मेरे सामने लाने के लिए मैं तुम्हारा शुक्र गुजार हूँ कि जिन्दगी में कभी कोई जरूरत पड़े तो याद करना कि कमेटी बिठाने का वादा तो कर दिया और उसकी डेडलाइन भी खुद ही डिसाइड कर ली लेकिन तुम्हारी डेडलाइन मैं डिसाइड करूंगा पुलिस भरती घोटाले से पार्टी की साख मिट्टी में मि दिला तो तुम्हें रिजाइन करना होगा समझ गए अब जाओ कि मुझे सीम बनना है जितने मेलेश चाहिए खरीद लो बात अब इगो पे आ गई है एक मेहने के लिए बनू तो गम नहीं जो खर्चा आता है कर डालो हो जाएगा हलो तुने मुझे तीन दिन का टाइम दिया था ना है अब मैं तुझे तीन दिन का टाइम देता हूँ सारे अमेलेश खरीद चुका हूँ सीम बनने वाला हूँ माला तयार रखना गटमी प्रिट भूटमी वैया अन्वर, इसीने मेरे पिता जी को मारा, ये पाताल में हो तो भी ढून लूँगा, तुम इसे जरूर ढून लेते, अगर ये इस दुनिया में मौजूद होता, ये मर चुका है, हाँ, मारा के है, जिस दिन शेहर में प्लास्ट हुआ उस दिन, शेहर से फरार होते वक्त, पुल वो जिन्दा ना बच पाए, ये होम मिनिस्टर का ओडर था, और इसलिए मीडिया तक ये बात नहीं पहुची, उसके बाद ही मुझे होम मिनिस्टर की असलियत पता चली, मतलब, सारे रास्ते बंध हो चुके हैं, नो, नो, हिम्मत बतारो रवी, हम तुमारी बहन को सीम के पास, गवर्नर और मीडिया के सामने ले जाएंगे, उसके बाद इंक्वाईरी बैठेगी, अगर हमने ये कर दिया तो वो सीम कभी नहीं बन पाएगा, सर, हमारे पास ये आखरी मौका है, सर, रिपोर्टर गौतमी को होश आ गया है, उसका भाई कहा है, आई पियस ओफिसर के पास, वो दोनों सीम के पास जाने की सोच रहे हैं, भीया, सीम तक पहुचने से पहले उन्हें शम्शान पहुचा दो, ये ओडर नहीं, मेरा इगो है, अजया को मेरा नहीं, वेगे हैं, सक्षिव पहुच्ज। अनुवच्छ। अगर देश में ऐसे कई लोग और पैदा हो गये तो हमारा देश अनाथ होने से बज जाएगा पापा तेजा के पास मज जाओ हां हम जाएंगे हैं हम लोग तो तेले हो गये वो थगा हो गया और क्या वो मेरा बेटा है सगे होकर भी तुमने हमें ठोकने खाने को छोड़ दिया था उसने हम दोनों को सगे बेटे जैसा प्यार दिया क्या यही दिन देखने के लिए हमने तुम्हें पाला था वही हमारा बेटा है और हाँ एक बात याद रखना वक्त बदलते देर नहीं लगती है जिस दिन हमारी उमर के होगे ना तुम्हारी आुलादें भी तुम्हारे साथ यही करेंगी तब तुम्हें हमारे दर्द का एसास होगा चलिए जी शगुन्दो तुम मेरे घर की बहु बनोगी और यह तुम्हारा दूला अपने बॉइफ्रेंड को भूल जाओ वरना डोली के साथ अर्थी भी उठेगी डोक्टर देखिया ना होश आगया करेंगी तुम्हारा दुम्हारा बहुत सारी लोग तेरा वेट कर रहे हैं हाँ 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 यह आम तुम्हारे ली हाँ थाले ना मा को दो बाबुदी यह ले मा हाँ रवी बच्पन से तुम कहते थे कि तुम दुनिया के और दुनिया तुम्हारी कभी उस बात का मतलब नहीं समझ पाया लेकिन आज समझ गया कि नेक काम करते करते तुमने दुनिया को अपना लिया यही असली लाइफ है यही आज सिंपली ग्रेट रवी तेरी आदतों से हम लोग परेशान रहते थे हम समझते थे कि तु अंजान लोगों पर अपना वक्त बरबाद करता रहता है लेकिन तू सही था इसे लिए आज इतने सारे लोग तेरे लिए खड़े हैं अब तक तो हम लोग तेरे साथ जी रहे थे लेकिन अब हम तेरी तरह जीएंगे मैं अगले चार गंडे में अधित्य स्टेट का सीम बन जाएगा उसके बाद हम उसका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे फान उठाने से पहले ही हम उसे कुछल देंगे आनन भूपति आनाथों के लिए किसी तेउता से कम नहीं थे उनकी मौत को आपके सामने हाथसा बना कर दिखाया गया है सच्चा ही कुछ और है बिना डरे बताओ मेरा नाम गौतमी है मैं एक न्यूस चैनल में जनलिस्ट हूँ मैं नई सरकार की ओच सरमेनी कवर कर रही थी और तभी समारों के दौरान एक बॉम ब्लास्ट हुआ हलो एए फोन दे उसे मैं न्यूस के फुटेज चेक कर रही थी और तभी अचानक मुझे उसमें कुछ है पहला प्यार भूलाए नहीं भूलता इतना जालिम नहीं हूँ एक मौका जरूर दूगा तुझे अपनी बहन को लेकर फॉरन आजा चलो क्या हो रवी जाना होगा सर वरना मालविका की शादी हो जाएगी अगर गय तो कौतमी कुमारते का दोनों में से किसी को कुछ नही होगा यह मेरा वादा है सॉरी फ्रेंट्स एक प्रेस मीटिंग हो गई एक काम करो तुम फार माउस पहुंचो सारे एम एलेस को डबल पैसे देकर खरीद लो ठीक है कि अ कि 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 झाल झाल जाल जान दिल, जान दिल, जान दिल उसे आंदर काई कोई ने जिया साथ? बहुत जालाग है, मीडिया को साथ लेकर आया शम्चाए अभी कुछ नहीं कर सकते एक बर तेरी बेटी की डोली उठ जाए फिर उसकी अर्थी उठाएंगे या साथ अलाओ, बसको फोन दीजिए ओके, होम शेकरेटरी का फोन आए, कुछ आर्जिन बात करने का है जल्दी बहुल सर, रवी का दोस्ट फार्मास पहुच गया और हमारे मेलेस खरीद रहा है, सर जल्दी कुछ कीजिए, वारना आप सीम नहीं बन बाएंगे वो बीस देंगे, तो हम तीस देंगे लोटे, सेले, जापन भी फेले, एक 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 एमेले का तीस करोट रख से जो पैसे लुटे थे, उसी से वो एमेले खरीद रहा है और वो सारे बिखने के लिए तयार है, सर रोकड़ा दूगा, रोकड़ा, बोलो कौन-कौन भीकेगा, आज रोकड़ा कल उधार जल्दी यहाँ आये, सर, वरना बाजी हाथ से निकल जाएगी वहीं रोको, मैं आ रहा हूँ यह हमारा गेम पलट देगा, सारे एमेलेस खरीदने वाला है मेरे लिए इगो से बढ़ कर कुछ नहीं, यह यहाँ से हिले तो इन दुनों को मार थे ना, मैं वहाँ जाके देखता हूँ ठीक, आज़े जल्दी से फार्म हाउश चल आओ काका, आओ आओ, थेला फ़र के दूँगा, आओ एए, इदर कहा जा रहा है, शार्ट कट है सेर जब हम एमेलोस को खरीदना शुरू करेंगे, तो हो मिनिस्टर उन्हें रोकने आएगा, आप सिर्फ उनका रास्ता बदल देना, और हम उनकी गाडियों में अपने ड्राइवर्स बिठा देंगे झाल यшее, पिछ αυτा है, तो हो मिस्टेबा रास्ता बदल बातन कादा है, क्ाल माना को तेओ एथ यहीं, अप्पनी का टहद रहा है, मैं टची सेर 내려va a फिस सेर चाइवर्स भेंगे झाल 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 तुम जैसे नेता उने तेश को खोग रा किया है तुने मेरा ही को हट किया है मेरे सामराज की बुनिया धिला दिये मुझे पावर चाहिए पावर लोगों को लूटने से नहीं उनकी भलाई करने से मिलती है और कितना पैसा चाहिए तुझे अनलिमिटेड अंबाली से भी ज्यादा पैसो पर सोना चाहता हूं इस देश का सबसे अमीराद भी बनना है अब एक खाली आता है था खाली आती जाएगा करीब जनता की सेवाकर उनका प्यार ही असली प्रापटी है मैं पैसे से सब खरीच सकता हूँ पच्छिस हजार की कन और पच्छिस दुपए की कोली जब गोशेगी तो तेरी प्रापटी कुछ काम नहीं आएगी कहा है तु बहिया मैं आपके बहुत पास हूँ अपने राइट में देखो ना है नीचे आजा हाँ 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 पोन रखो आता हूँ बाड़े के कितने मजदूर लाया बेर पचास में एक कम है पर तुझे दुनिया से कम करके जाएंगे तेरे अंदर विलन वाली आग देखकर मेरे को बहुत डर लग रहा है एक तोड़ू-फोड़ू ओफर दूपर जल्दी बता बता तो करोड की करक नोड़ देता हूँ आपको लेकर केदार नाच चला जा मुझे दूद पीता बच्चा समझाए नाटक चल रहा है यहां पर उल्लू का पथा तुझे क्या लगता है दो करोड के लिए अपने भाई को मरने छोड़ दूगा मुझे सो करोड रुपे चाहिए कितने का मुझ भड़ा पूरे सौ करोड तारूपी क्या है क्या हूं यह सब आपी से तो चीख है भाईया मिनिस्टर भी आप बनो बैंककोग जाके आई याशी भी आपकोरो पैसा भी आपी कमाओ मैं क्या उनली जहक मारने के लिए हूं दाड़ी तेरे पर सूट करती रहे इसेच रखना मेरे पैसे पहुचा देना चलो बच्चो उसने ऐसा क्यों किया तेरा भाई यह पीट पे खंजर भोगा तुने भी तो यह किया पैसों के लिए भाई का सौदा किया तुने भी तो पैसों के लिए बाप को मारा ऐसा तुने क्यों किया तो फिर मैं और क्या करता दिल में घुस्सा भरा था बस यही डर लगता था कि बिना पैसों के एक दिन भूखा मर जाऊँगा तब विक्रम बहुत छूटा था लोगों की जूटन खाकर किसी तरह हम अपना पेट भारते थे नफरत होगी थी इस से तू भी आनाथ मैं भी आनाथ हम दोनों का इस दुनिया में कोई नहीं आज हम उसी समाज के बीच खड़ें तुने पैसों से खरीदना चाहो और मैंने लोगों को प्यार से जीत लिया यह देख मेरा इंवेस्टमेंट दिन रात मल्टीप्ला होता जा रहा है तेरे पास से कंगाल हो गया बापू अनलिमिटेड पाप किये तुन्हे तेरे पापों की बाल्टी लबालब भर चुकी है अगर सबने मिलकर एक एक लाफा भी मारा ना तुझे तो यम्राज से मिलेगा तू अब बोल डायरेक जाएगा वाया वाया टिकेट के एंसल नहीं होगा तुम्हारे भाशन के जहासे में आकर लोगों को लगता है कि उनकी तकलिफे कम होगी लेकिन वोट लेकर तुम उन्हीं को चोट पहुंचाते हो कि भाईया मैं तुम्हारा हो जाऊंगा यह सब तुम्हारे हो जाएंगे बस कोट के सामने अपने गुना कबूल कर लो गलती मानने से कोई छोटा नहीं हो जाता आदित्य भूपती इस बात का इकबाल करता है कि उसने आनंद भूपती का खून किया है यह अदालत आदित्य भूपती को साथ साल कैदे बा मुशक्कत सुनाती है और ये हुक्म देती है कि आनन्द भूपती की सारी जायदाद आनन्द ग्राम अनाथालाय और व्रिधाश्रम को दे दी जाए आओ कि आनन्द आनन्द प्रूपती की सारी ट्न आनन्द